दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम HafteKiBaat के साथ मैं Urmilesh. अब जब मैं आपसे बात कर रहा हूं इसके ठीक पांचवें दिन उत्तर प्रदेश की जो विधानसभा है उसके पहले चरण का मतदान होने जा रहा है, यानी 10 तारीख को। और 10 तारीख को जो चुनाव होने जा रहा है उसमें टोटल 11 जिले हैं। 11 जिले की 98 सीटें हैं। इन 98 सीटों वाला जो इलाका है वो पश्चिम उत्तर प्रदेश कहा जाता है। और किसान आंदोलन की सबसे अधिक जो आंच थी, सबसे अधिक जो असर था, वो इसी इलाके में था। कुछ और इलाके भी हैं जिनका दूसरे चरण में होगा, लेकिन इस इलाके में काफ़ी था। तो ये वो इलाके हैं, मैं आपको नाम सुना देता हूं इन जिलों का: शामली, मुजफ्फरनगर, गौतम बुद्ध नगर, बागपत, मेरठ, गाजियाबाद, हापुड़, बुलंदशहर, अलीगढ़, आगरा और मथुरा। दोस्तों, इस इलाके में पिछले चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने क्लीन स्वीप किया था, लेकिन इस बार उसके जो अपने रणनीतिकार हैं, उसके जो अपने बड़े नेता हैं, वो भी अपनी अंदरूनी बातचीत में मानते हैं कि इस बार बहुत बुरा हाल है पश्चिम उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी का। यूं ही नहीं लोग अजीब अजीब तरह की बातें कह रहे हैं। कोई कह रहा है कि चर्बी निकाल देंगे, कोई कह रहा है गर्मी हटा देंगे, गर्मी निकाल देंगे। तो ये जो बयानबाजी इस तरह की भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेताओं की, बड़े नेता, कोई अपने को अपनी बिरादरी का नाम ले रहा है, कोई कह रहा है कि उनको ठाकुर होने पर गर्व है, अजीब अजीब तरह की बयानबाजियां आ रही हैं। तो यो ये यूं ही नहीं है, ये कहीं ना कहीं बेचैनी है, घबराहट है। और ये घबराहट दरअसल विपक्षी दलों के कारण नहीं है। ईमानदारी की बात यह है कि उत्तर प्रदेश का चुनाव अगर देखा जाए, दलीय आधार पर देखा जाए, तो भारतीय जनता पार्टी सभी विपक्षी दलों से बहुत आगे है। संगठन के बल पर, कार्यकर्ता उनकी जो कतारें हैं उसके आधार पर, संसाधन के स्तर पर, मीडिया सपोर्ट के स्तर पर, समूचा टेलीविजन चैनल, जितने टेलीविजन चैनल हैं बहुतायत, majority of them Bharatiya Janata Party के लिए बिल्कुल चुनाव प्रचारक की तरह काम कर रहे हैं। सच पूछिए तो BJP के बड़े-बड़े नेता भी उतना ज़्यादा BJP का प्रचार नहीं कर पा रहे हैं जितना प्रचार टेलीविज़न चैनल कर रहे हैं हिंदी के। खोज खोज कर कहानियां ऐसी लाते हैं जिससे भारतीय जनता पार्टी को फायदा हो, खुलेआम। लेकिन विपक्षी जो दल है, एक तो उनको कवरेज भी नहीं मिल रहा है, लेवल प्लेइंग फील्ड भी नहीं है इस चुनाव में, इलेक्शन कमीशन को कोई परवाह इसकी नहीं है। लेकिन उनकी जो स्थिति है कि उनके कार्यकर्ता, मैंने इस इलाके में 11 जो जिले हैं इनके कुछ एक हलकों में, खासकर मैंने गौतम बुद्ध नगर और गाजियाबाद, इन दो इलाकों के कुछ एक हलकों में मैंने स्वयं जाकर देखा कि विपक्षी कार्यकर्ता चार तारीख तक भी, यानी चार फरवरी तक भी जो मतदान केंद्र बने हुए हैं वहाँ किनको किनको अपने समर्थकों को वोट डालना है उसका भी ठीक से प्रबंधन नहीं कर पाए हैं कि कौन किसको पहुंचाएगा पर्ची, कहाँ क्या होगा, किसका वोट है किसका नहीं है, कोई संशोधन की गुंजाइश है कि नहीं है, कोई कंफ्यूजन अगर किसी मतदाता के दिमाग में है तो वो कैसे उसको हटाया जाए। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं वो हर जगह दिखाई दे रहे हैं और वो पर्चियां लेकर अपने अपने समर्थकों के घरों तक भी पहुंचा रहे हैं। तो कहने का मतलब यह है कि अगर दलों और दलों के बीच की लड़ाई हो तो भारतीय जनता पार्टी कोसों आगे है विपक्षी अलायंस से, सभी दलों से। वो ज़्यादा संगठित भी है, उनका एक ही मोर्चा है, एक ही अलायंस है, और विपक्ष के कई मोर्चे, कई अलायंस है। Mayawati जी अलग लड़ रही हैं, कांग्रेस अलग लड़ रही है, चंद्रशेखर आज़ाद का अलग मोर्चा है, ओवैसी साहब का अलग मोर्चा है, इतनी सारी मोर्चेबंदियां हैं। लेकिन ये जो चुनाव है, सत्ताधारी दल की जो एंटी इनकम्बेंसी उससे है और उसके खिलाफ जो जबरदस्त नाराजगी है महंगाई के कारण, बेरोजगारी के कारण और हेल्थ की जो सर्विसेज हैं यानी स्वास्थ्य सेवाओं की जो का जो सख्त अभाव है उनको लेकर, एजुकेशन का जो बुरा हाल है, इन तमाम चीज़ों से लोग बेहद नाराज हैं, किसान अलग नाराज हैं। तो ये वो कारण है जिससे कि जनता भारतीय जनता पार्टी को सचमुच अगर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में उसकी सरकार को हरगिज नहीं चाहती कि वो वापस आए। जनता का बड़ा हिस्सा, और वो किसान उसमें सबसे ज्यादा हैं। जहां चुनाव हो रहे हैं अट्ठावन सीटों पर, यहां साठ फीसदी साठ फीसदी से अधिक किसानी से जुड़े लोग हैं। किसानी का मतलब हिंदी में, अंग्रेजी में फार्मिंग है, यानी खेती बाड़ी से जुड़े लोग साठ फीसदी से ऊपर हैं और ये सारे लोग नाराज हैं, इनका बड़ा हिस्सा एक्सेप्ट जो कमिटेड BJP का सदस्य है। ऐसी स्थिति में सबसे बड़ा यक्ष प्रश्न है, क्या इस चुनाव में विपक्षी दलों की कमजोरी को जनता जो है एडजस्ट करेगी? क्या वो भारतीय जनता पार्टी से स्वयं लड़ जाएगी? क्या जनता अपने बल पर अपनी सरकार, जो मौजूदा सरकार है, उससे जो अपनी नाराजगियां हैं, उन नाराजगियों को क्या मतदान केंद्रों पर अपने वोट डालकर एक जनादेश की शक्ल में कन्वर्ट करेगी? ये बड़ा प्रश्न है इस चुनाव का।
इसलिए मेरा मानना है दोस्तों कि लगभग भले ही किसान आंदोलन की आंच central UP, eastern UP, Rohilkhand, Bundelkhand में नहीं है, लेकिन समूचे उत्तर प्रदेश का यही हाल है कि विपक्ष का जो तंत्र है बेहद कमजोर है। विपक्ष एग्रेसिव कैंपेनिंग नहीं कर पा रहा है जितना BJP कर रही है। इसकी क्या वजह है, ये अलग एक विषय है। लेकिन अगर जनता ने तय कर लिया कि वो जिस सरकार से दुखी, नाराज और बेहद परेशान है, उस सरकार को अब आगे नहीं आने देगी, तो ये इस चुनाव में निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी के लिए ये चुनाव बहुत महंगा साबित हो जाएगा। लेकिन अगर जनता भी उदासीन रह गई किन्हीं कारणों से, तब भारतीय जनता पार्टी भारी एंटी इनकम्बेंसी के बावजूद चमत्कार कर सकती है। इसलिए इस चुनाव को मैं मानकर चलता हूं कि इस चुनाव को कोई आसान चुनाव किसी के लिए नहीं कहा जा सकता। दोस्तों, आज HafteKiBaat में हमारी दूसरी जो खबर है वो पंजाब को लेकर है। पंजाब में Navjot Singh Sidhu और Charanjit Singh Channi दोनों के बीच में कांग्रेस असमंजस में फंसी है कि उसका सीएम फेस कौन हो, मुख्यमंत्री का चेहरा कौन हो। वहां आम आदमी पार्टी ने अपना मुख्यमंत्री का चेहरा भगवंत सिंह मान को घोषित कर दिया है और अकाली दल के लिए तो बादल साहब का परिवार है ही है, उसके उनके जो पुत्र हैं वो वो मुख्यमंत्री के दावे। और इसमें पाया गया है कि करीब करीब साठ फीसदी लोग चन्नी साहब के फेवर में हैं। अब सवाल इस बात का है कि चन्नी साहब के फेवर में हैं तो क्या कांग्रेस जोखिम लेगी कि Navjot Singh Sidhu जो अभी से धमकी दिए जा रहे हैं पार्टी को कि हमें डिक्लेयर करो नहीं तो हम बता देंगे, हम समझा देंगे वगैरह वगैरह अपने अपनी भाषा में, तो क्या वो जोखिम लेगी चुनाव से ऐन पहले कि सिद्धू साहब नाराज होकर मुंह लटका लें या कुछ और कर दें, और चन्नी साहब को अगर वो डिक्लेयर नहीं करते तो ये माना जाएगा कि वो अनिर्णय की स्थिति में है, दुविधा की स्थिति में है। आमतौर पे कांग्रेस चुनाव में डिक्लेयर नहीं करती है, लेकिन जहां उसके मुख्यमंत्री रहते हैं वो अक्सर कहती है कि यही हमारे मुख्यमंत्री बने रहेंगे।
लेकिन पंजाब में क्या वो करेगी? बत्तीस फीसदी पंजाब में दलित मतदाता हैं और जाट सिख जो हैं, जो फार्मिंग कम्युनिटी में सबसे असरदार माने जाते हैं, उनका भी चन्नी को काफ़ी हद तक विश्वास प्राप्त है। पंजाबियत के वो एक प्रतीक समझे जा रहे हैं। जिस तरह केंद्र और उनके बीच में कन्फ्रंटेशन है, उसको पंजाब की आवाम काफ़ी पसंद कर रही है। और यही नहीं, चरणजीत सिंह चन्नी के भतीजे पर जिस तरह ईडी ने छापेमारी की है, उसको भी पंजाब की जनता समझ रही है कि ये प्रतिशोध है, प्रतिशोध है। ऐसे में चन्नी को क्या लुधियाना की रैली जो कल होने जा रही है, छः तारीख को वर्चुअल रैली है, उसमें राहुल गांधी क्या उनका नाम डिक्लेयर करेंगे, ये बहुत बड़ा सवाल है। और अगर डिक्लेयर करते हैं तो कांग्रेस के लिए एक बड़ी दिलचस्प घटना होगी कि वो जोखिम लेकर भी डिक्लेयर कर रही है और हो सकता है ये कांग्रेस के लिए बड़ी ताकत के तौर पे सामने आए ये बात। बहुत सारे प्रेक्षकों का कहना है कि चन्नी के अलावा कोई विकल्प नहीं है। तो let us सी, देखिए क्या होता है, बस कुछ ही घंटे की बात है। तीसरी जो हमारी खबर है दोस्तों, वो है ओवैसी साहब। ओवैसी साहब, असदुद्दीन ओवैसी, उन पर मेरठ में हुआ हमला, कथित हमला। इसलिए कथित मैं कह रहा हूं कि जो हमलावर हैं वो दोनों अपने को देशभक्त हिंदू बताते हैं। एक ने तो खुल के लिखा है, सचिन उसका नाम है, और वो कहता है कि BJP का सदस्य भी है। अब सवाल इस बात का है कि सचिन और शुभम की ये जोड़ी जिन्होंने गोलियां चलाई, वो टायर पर चलाई, गाड़ी के निचले हिस्से पर चलाई, और किसी को कोई परेशानी नहीं हुई और वो हिरासत में भी ले लिए गए। अब सवाल इस बात का है कि संजय राउत की बात का भरोसा कोई करे या क्या? संजय राउत साहब शिवसेना के बड़े लीडरान हैं, बड़े नेता हैं। उनका कहना है, BJP के बड़े निकटस्थ एलाई रहे हैं कुछ वर्ष पहले तक, उनका कहना है कि ये हमला किसी नेता की जान लेने के लिए नहीं हुआ था, ये एक इसके पीछे राजनीति है। अब उत्तर प्रदेश के चुनाव में क्या राजनीति है कि कोई हमला कर दे और फिर भी कोई नेता कहे कि राजनीति है। ओवैसी साहब तो इसको बहुत ही भयानक घटना मान रहे हैं और उनका मानना है कि UAPA लगना चाहिए, लेकिन सरकार कह रही है कि आपको हम जेड सुरक्षा देंगे, जेड जेड श्रेणी की। वो कहते हैं नो नो नो, जेड सुरक्षा नहीं चाहिए हमें, हमें तो UAPA चाहिए कि UAPA उनके खिलाफ लगे। लेकिन अभी तक सरकार ने ऐसा कुछ नहीं किया है। लेकिन UAPA उन लोगों पर लग जाता है जो सीए के खिलाफ, एनआरसी के खिलाफ आंदोलन करते हैं। जो लोग माइनॉरिटी कम्युनिटी के के लिए कहते हैं कि भाई इनको भी देश में रहने का हक है, बराबरी का हक है। लेखक, बुद्धिजीवी, तमाम लोगों पर UAPA लग जाता है। इससे भी ज़्यादा खतरनाक बहुत सारी चीज़ें लग जाती हैं। अब आप देखिए अनेक लोग गिरफ्तार हैं, गौतम नवलखा, आप देखिए आनंद तेलतुंबड़े, उमर खालिद जेएनयू के बहुत ही प्रतिभाशाली छात्र, जेएनयू के छात्रों पर जिन लोगों ने हमले किए थे, जिन लोगों ने हमले किए, जिनके चित्र, जिनके फोटोग्राफ्स सब कुछ सामने आ गए सीसीटीवी में, उनको कुछ भी नहीं, गिरफ्तार तक नहीं किया गया। लेकिन उमर खालिद गिरफ्तार अब तक हैं। केसेस चल रही हैं न जाने कितने छात्रों पर। जिन लोगों ने पब्लिक मीटिंग में दिल्ली चुनाव के दौरान खुलेआम कहा गोली दागो, गोली मारो, आगे जो गाली दी वो मैं नहीं कह रहा हूं, वो लोग बड़े बड़े मंत्री हैं। अब जिस आदमी, जिस लड़के ने, गोपाल नाम का एक युवक, जिसने कि जामिया मिलिया के सामने छात्रों पर सीए आंदोलन के दौरान गोली चलाई, वो जमानत पर छुट्टा छुट्टा घूम रहा है, मस्त है। यही नहीं, जो शाहीन बाग में जो गोली चलाई उसका भी वही हाल है, सब छुट्टा घूम रहे हैं। लेकिन जो लोग वैचारिक लड़ाई लड़ते हैं वो जेल में हैं, जो लिखने पढ़ने वाले बुद्धिजीवी हैं वो जेल में हैं। तो निश्चित मानिए कि ये दोनों लड़के निश्चित रूप से जो पैटर्न दिखाता है उसका तो यही मतलब है कि ये भी बहुत जल्दी जमानत पर मुक्त होकर के और घूमेंगे फिरेंगे और अपनी हिंदू भक्ति दिखाएंगे। शायद शायद संजय राउत इसी इसी को राजनीति कह रहे हैं कि इस चुनाव में कोई माहौल बनाना है और उसका हो सकता है संजय राउत की नज़र में यही बात हो। उत्तर प्रदेश में भी बहुत सारे लोग इस तरह की बात कह रहे हैं। अब देखना यह है कि क्या इसका नतीजा निकलता है और क्या सरकार करती है। तो ये एक खबर बहुत महत्वपूर्ण थी। और दोस्तों, इसके बाद हमारी एक बहुत छोटी सी खबर है और लेकिन बहुत महत्वपूर्ण है, जो अभी देना मैं ज़रूर चाहूँगा। अभी अभी ताज़ा खबर मिली है कि हमारे देश की मशहूर गायिका लता जी, लता मंगेशकर जी काफ़ी दिनों से बीमार हैं और वो मुंबई के एक निजी अस्पताल में उनका इलाज चल रहा है। डॉक्टरों ने आज बताया कि उनकी हालत काफ़ी नाजुक हो गई है और उनको वेंटिलेटर पर रखा गया है। उनको पहले कोरोना भी हुआ था, फिर निमोनिया हो गया, तो उनकी हालत को नाजुक बताया जा रहा है। हम सब जो इस देश के लोग हैं, जो उनके काफ़ी उनके गीतों को, उनकी गायकी को पसंद करते हैं, हम सब चाहते हैं कि लता जी बिल्कुल स्वस्थ होकर अपने घर सकुशल वापस हों। तो इन्हीं शब्दों के साथ दोस्तों आज की आज की जो ये HafteKiBaat की हमारी बातचीत थी, इसका हम समापन करते हैं। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।